कि नमस्कार दोस्तों आर एस बिजाने स्टिचिंग में आप सभी का स्वागत है तो आज के वीडियो में प्लाउच का बैकनिक दिजाइन बनाना बताएंगे तो दिखें में साइज के साब से इसे कट कर लिया है जितनी लंबाई रखनी है उससे एक इंच ज्यादा ले लिजेगा सुल्डर लिया है साड़े छैंच आर्मोल लिया है छैंच गले की चोड़ाई लेंगे चार इंच और देखिए वीगले का यह डिजाइन है तो इसमें जो सुल्डर है ज्यादा ही लेना होता है क्योंकि यह चोड़ाई उपर से बढ़ाएंगे तभी अच्छे से आता है यहाँ पर देखिए इस तरह रीबन की साहिता से हमने सीधा इस तरह से वीगले का शेफ दे दिया है अब इसे यहीं से काट करेंगे तो इस तरह काट कर लिए आप कपड़े पर रखके काट करेंगे इस तरह ने गले की कटिंग का लिए है अब कपड़े की सीधी वाली तरफ अस्तर को रखना है उपर की तरफ और कपड़े की सीधी वाली तरफ और इस तरह से फिर गले पर एक से लाई लगा देगे तो देखें में गले पर सिलाई लगा दी और नीचे की तरफ भी लगा दी अब दो चार काट इस तरह लगा देंगे उसके बाद इससे पलट कर सीधा कर लेंगे तो इस तरह पलटने के बाद देखें गले की उपर अच्छे से बनाते हुए एक सिलाई लगा देंगे तो गले के उपर हमने सिलाई लगा दी है सिंपल गला इस तरह त्यार हो गया है उसके बाद इस तरह लेंगे पाइपीन पट्टी अब गले पर बनाएंगे पाइपीन तो इस तरह हमने गले पर पाइपीन बना दी है अब डेजाइन बनाने के लिए इस तरह से लेना है हमें डाइ इंच का जोपोर कपड़ा और इस तरह से डिजाइन हमें बना लेनी है तो यह डिजाइन पूरे गले पर रहेगी तो इस तरह से पहले बना कर त्यार कर लेना है तो अब देखें इस तरह से गले वाली साइट से एक इंच छोड़ते हुए बाहर वाली साइट से इस तरह डिजाइनों को रखना है और देखें बीच में इस तरह से बिल्कुल बराबर सटाके नहीं रखना है थोड़ा थोड़ा गयब देते हुए इस तरह से रखेंगे अब देखें लेश लेंगे तो रेड़ पाइप इनका इस तरह से इने लेश ले लिया है और इस तरह रखते हुए इससे लगा देना है तो इस तरह हमने लेश को लगा दिया अब देखें इस तरह लेंगे दो इंच का चपड़ा यहाँ पर हम दो इंच का लेंगे और यहीं डिजाइन हमें बनानी है जो हमने की गले पर लगाई है रेट कलेट की गली और यहाँ पर देखिए ये इस तरह से इसको बनाना है और यहाँ पर धागे से बांध लेंगे तो इस पर मसे इसलाई नहीं लगाएंगे ताकि कप्राई में बिल्कुल फैला हुआ नहीं चाहिए इसलिए इस तरह से इसको बांध लेंगे और यहाँ पर पांच डिजाइन इ तेयार कर लेंगे और फिर सभी को धागे में डालना है और टाइट से इस तरह खींचेंगे धागे को और लाट वाली दोनों डिजाइन उपर पकड़ कर सिलाई लगा देगे तो इस तरह से हमारा चोटा सा फ्लावर बनके तेयार हो जाएगा और इसी तरह हमने दिखी रेट कलर का बनाया है तो यह यहाँ पर ज्यादा डिजाइन डाली है धाइंज की डिजाइन ली थी धाइंज की कपड़े पर बनाई थी तो यह बड़ा रखना है तोड़ा उपर वाला चोटा अब देखिए दोनों को नीचे में बड़े वाले प्ल इसके बाद लेंगे इस तरह से इने लटकन लिए है यहां पर इसको इसतरह लगा देंगे अब इन डिजाइनों पर हमें मोतिया लगा लेनी है एक एक मोति सभी डिजाइनों पर लगा देंगी तो इस तरह देखें, मुतियां लगा दी है, डिजाइन पूरा भी बनके तयार है, लास्ट मिस का प्लेट्स बना देंगे और बात में गले पर डोरी लगा देंगे, तो इस तरह आप भी गले का नर्शा डिजाइन बना कर तयार कर सकते हैं, तो अगर डिजाइन अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक सेयर करना ना भूलिएगा तो मिलते हैं अगले वीडियो में एक निव डिजाइन के साथ धन्यवार